ने नैनो सेल्स का यूज़ करके एक ऐसी सोसाइटी बनाई जिसमें गेमर कोई अनिमेटेड करेक्टर नहीं बलकि खुद जिन्दा इंसान थे जो खुद को ये दूसरे इंसानों को ऐसा लिडर कंट्रोल कर रहे थे अब इसी के साथ हम मुवी के मेन करेक्टर जोन केबल को द के दुरान हम वहां पर कुछ ऐसे अजीब लोगों को भी देखते हैं जो इदर से उदर और एक जगा से दूसरी जगा पर चले ही जा रहे हैं उनके सामने ही लोग मरते जा रहे हैं लेकिन ना तो उनके जिरों पर कोई एक्स्प्रेशन नजर आ रही थे और ना ही होने कोई की फरक पर रहा था और वहीं हम बार बार सेफ पॉइंट भी लिखा हुआ नाटिस करते हैं जिसे देखकर कुछ टाइम के लिए तो ऐसा लग रहा था कि शायद भू कोई वीडियो गेम हो या पिर क्या पता हो किसी तरह की आर्मी ट्रेनिंग हो लेकिन जब हम देखते हैं क सब उसे देखकर जोन बोलता है कि पीछी मुड को बोलता है इसाथ हम जान पाते हैं कि असल में जोबन को को कोई कंट्रॉल कर रहा हैं इससे पहले कि दीख काथा जोन का जिको आजो कर रहा था और वहुजैए मोस् दिखार्ण को मारत भानि दीठा में गन्यून से वांडि कैसा बनाया होता है जिसे कान परेंघी इसे में किया जा सकता है वह होती है इसकी स्ब्राइब में रिमोट फंच्छनलिटी के जरीज 510 कर रहा होता है तो सब कुछ उसकी आंगों के जरीगह सकता है करने सबसे पहले इन ड्युमस कर एक सूसाइटी बिदा है घुती है जिसमें गेमर कोई अनिमेटड करेक्टर नहीं बल्कि जिन्दा इंसान थे जो खुद को यह दुसे इंसानों को ऐसा लेडर कंट्रोल कर रहे थे लॉंच होते ही सोसाइटी पूरे दुनिया में फीमस हो गई जिससे रात और रात कैन दुनिया का सबसे अमेर इंसान बन गया पर इसके एक साल बात कैन ने स्लेयर को रियेट किया जिसमें सबी शूटर्स थे और वह सारे प्रीजनर्स थे जिने सजाय मौत ये फिर उमर कैद की सजा सुनाई गई हो अब सुसाइटी की तरह स्लेयर को पें नहीं किया जाता है बलकि इसमें कोई प्लेयर अगर तीस मैच प्लेयर भी है वो अभी तक 27 मैचों में सर्वाइव कर गया है और ये अब तक का सबसे बड़ा रिकॉर्ड है क्योंकि उसके इलावा कोई भी आज तरदस मैचों तक भी नहीं टिक पाया जोन को कंट्रोल करने वोला एक यंग लड़का था जो कि काफी एक्सपर्ट गेमर साथ साथ वो एक रिच फैमली से भी लॉग करता था और वो रिपोर्टर कैन से उन प्लेयर्स के बारे में पूछती हैं जो वार में गूम रहे थे तब कैन कहता है कि वो खतरनाप प्लेयर्स हैं और उन्हें कोई भी कंट्रोल नहीं करता हैं बलकि उनमें तो कुछ बेसिक डाले जाते हैं और अगर वो सिर्फ एक मैच में ही सर्वाइफ कर जाएं तो उन्हें छोड़ दिया जाता है लेकिन अफसोस की बात ही है कि अब तक कोई भी नहीं बच पाया तब रिपोर्टर उसे पूछती है क्या यह मड़न नहीं है तब कैन कहता है कि कुछ गौर्मिट करना चाहता है और वो सभी को मानने से पहले यही कहता है कि मैं तुम्हें अराम दी जिनी जा रहा हूं लेकिन सच तो यह है कि अगर कैन को ना रोका गया तो एक दिन अपनी नैनोटेक की मदद से सभी को अपना खुलाब बना लेगा अब इस मैसिज के साथ ही ब्रोड कास् जब बैठ कर बाकी कैजियों को देख रहा होता है कि जब वो सेल में होता है तो वहाँ पर एक इंजान और अता कर उसे उसकी बेटी की बिचर देती है और उससे कहती है कि अगर तुम अपनी वाइफ और उपनी बेटी की पास वापिस जाना चाहती हो तो तो तुम इस पर स कर देता है जिसे लेकर वह औरत वहां से चली जाती है कि हम जोन की वाइफ को देखते हैं लेकिन जब उसका प्लेयर दूसरी लटकी के साथ होता है तो इसके बाद हम देखते हैं कि जोण अपने 28 मैच मेच में होता है जहां इस बार तो military chopper से भी अटेक किया जा रहा था लेकिन finally इस बार भी वो सेफ वाइट तक कहुंचने में काम्याब हो जाता है लेकिन तभी हम देखते हैं कि जब उन लोगों को वापिस ले जा रहा था तो तभी कैदी out of control हो जाता है और वो बार बार एक ही बात कह रहा था कि हम सब मरने वाले हैं और आखिर हमें खेल को ना है उसके इतना कहने के साथ ही हम जोन के गेमर को देखते हैं यानि उस यंग लड़की को चुकि ब्रेकपास्ट लेने की बाद अपने गेमिंग रूम में चला जाता है उसे टाइम स्क्रीन पर एक वीडियो प्लेयों होती है जहां पर ज इसके साथ कोई भी बाचित नहीं कर पाता हूं इसके बाद हमें कैन दिखाया जाता है और जब वो यह दिखता है कि जोन ने 2800 मैच भी जीत लिया है तो जोन को मेरवाने के लिए एक खतरनाक आदमी को स्लेयर्स में एड़ कर दीता है तब कैन का साथी उससे कहता है कि जोन को तो आज तक कोई भी नहीं मार पाया तब यह कैसे मारेगा तब कैन कहता है कि हामें जानता हूं कि जोन एक परफ्रक्ट सोलजर है और बहादर भी है लेकिन उसके सबसे बड़ी कमजोरी उसके पिन है यानि उसके और गेमर की भी चौने वाले कमांड का डिले और इंट्र हम जोन को देखते हैं जहां पर वो खतरनाक आदमी आकर उसे दंकी देता है कि शाम होने वाले मैच में मैं तुम्हें जान से मार डालूंगा वो उससे यह भी बता देता है कि मुझे कोई भी कंट्रोल नहीं कर रहा साथ साथ वो जोन को उसकी फैमली की बारे में भी दंकी है कि यहां से बाहर जाने की बात मैं उन्हें भी मार दोगा तब यह सुनकर जोन हुसे में उसकी तरफ बढ़ता है लेकिन वो खतरनाक आदमी जोन को डिस्ट्रक्ट करकी वहां से चला जाता है अब शाम को जब मैच स्टार्ट होता है तो हम देखते हैं कि जोन की गेमर ने कमांड के डिले होने की वज़से वो खतरनाक आदमी जोन पर बाहरी पढ़ रहा था और जिब वो खतरनाक आदमी उसे शूट करने वाला होता है लेकिन रिस्ट्रिक्टेट एरिया में होने की वज़से वेपन्स डिसेबल हो जाते हैं और तब यह गार्ड्स आकर उन्हें इसके बाद जोन की वाइफ अपने बेटी की का स्टेटी वापिस लेने जाती हैं लेकिन जब उस ओफिसर को ये पता चलता है कि वो सुसाइटी में काम करती है तो वो उसे साफ इंकार कर देता है साथ-साथ वो उससे ये बी बताता है कि तुमारी बेटी को एकरीज फैमली जिसके बदले में हम तुमें एक और मोड देंगे क्योंकि जिसे तुम सिर्फ गेम समझ रहे हो वो सिर्फ एक गेम नहीं है बलके यहां और भी बहुत कुछ होता है और इसलिए केन यह बिल्कुल भी नहीं चाहता कि वहां से कोई बचकर वापिस आए और वो आखिर तक कोशि नहीं देगा इसलिए तुम्हें कोई दूसरा रास्ता डूरना होगा जिस पर जोन कहता है कि ठीक है लिकिन इसके लिए मुझे कुछ चाहिए होगा इसके वाइन के बॉटल निकाल कर उसे पी लेता है तो वह नशी में गिरते गिराती आगी बढ़ता है और वहां वहां वह वामिट कर देता है और फिर वो गाड़ी को चाहिए करके वहां से बाग जाता है उसके सरकत की वजह से उसे फ्रेंट कर दिया जाता है इसलिए उसका नाम टॉर्नामेट से हटा दिया जाता है उदर हम देखते हैं जोन के गेमर को जिसे चिटिंग करने और जोन की भागने म पर रुका हुआ था लेकिन तभी उसके पास एक लड़की आती है और वो ये रिवील करती है कि वो अजान औरत मैं ही थी सल में मैंने ही तुम से बात की थी इसके बात वो से उसे हेकर के पास ले जाती है जहां जोन को पता चलता है कि उसकी वाइफ Clean और हो लिवील करता है जहां भाग के टाइम वो रिपोरटर इसने चैन का इंटर्वीू लिया था वो उन दोनों को लिव्ट देती है अब यहाँ पर ये reveal होता है कि वो secretly उस hacker की मदद कर रही है कि वो hacker जोन और उसकी wife की नैनो cells को deactivate कर दीता है जिसकी वज़े से जोन को सब कुछ यादा जाता है कि किस तरहां इन नैनो cells को सबसे पहले उसे पर test किया गया और जब वो अपने best friend से बात कर रहा था तो तबी कैन ने उसे control कर लिया और उसकी best friend को shoot करवा दिया और इसी वज़े से जोन को jail हो गई और उसे उमर cat की सजा हो गई अब जोन की brain में नैनो टेक की वज़े से उस hacker को ये सब कुछ पता चल जाता है और यही पर जोन को ये बात भी पता चल जाती है कि उसकी वेटी को किसी और ने नहीं बलकि कैन नहीं अडॉप्ट किया है उदर जोन की gamer को भी चोड़ दिया जाता है और जिवो गर जाकर दीखता है तो वहाँ पर सब लोग उसे cheater कह रही थी और बुरा बला गय रही थी और साथ साथ उसके slayer अकाउंट को भी लोग कर दिया दिया उदर जोन कैन के घर चला जाता है जहां पर कैन तो पहले से ही उसके लिए वेट कर रहा था अब जोन की आते ही वो कुछ कैदियों के साथ डांस करने लगता है और तब इस क्रेन पर जोन देखता है कि कैन के साथी उस हैकर का पता लगवा कर सब एको मार दीती है इसके बाद हो कैदि जोन के साथ लड़ने लगते है लेकिन उन में से कोई भी जोन के सामने जदा देर तक टिक नहीं पाता और जोन उन सब को मार गिराता है इसके बाद जब वो कैन को भी मारने लगता है तब कैन उसे कहता है कि अगर तुमने कोई विवकूफी की या पिर तुमने मुझे मारा तो तुम्हारी बेटी जिन्दा नहीं बचेगी तब यह सुनकर जोन रोक जाता है और उसे नहीं मारता यहां पर कैन यह भी रिवील करता है कि मैंने भी अपने ब्रेन की 98% डिसे को नैनो सेल्से रिप्लेस कर लिया है दूसरों के नैनो सेल्स कमांड लेते हैं लेकिन मेरे नैनो सेल्स कमांड देते हैं यहां पर कैन अपना मास्टर प्लैन भी रिवील करता है कि बस वो कुछ दिनों बाद अवा के जरीए प्याले वाली नैनो सेल्स को भी रिलीस करेगा जो सिर्फ छे महीनों के अंदर ही पूरे युएस को इंफ्यक्टिट कर देगा जिसकी मज़े से होगा ये कि लोग मेरे गुलाम बन जाएंगे और वो ही करेंगे जो मैं उनसे करवाँगा जो मैं जाओंगा और इतना कहते ही वो उस खतरनाक आदमी के जरीए जोन पर अटेक करता है जिसे जोन एजीली मार कि जाता है लेकिन जब वो कैन पर अटेक करता है तो वो फ्रीज हो जाता है तब Can उसे बताता है कि मैंने तुम्हारी नैनो सेल्स को reverse कर दिया है यानि अब तुम्हारी नैनो सेल्स फिर से अक्टिवेट हो गए है और यह कहने के बाद वो जोन को मारने लगता है उदर वो reporter जो सहेट्र पर एटैक होने से पहले ही वहाँ से भाग गई थी उसने नेनो टेक में एक कोड डाल दिया जिससे जोन के गेमर का अकाउंट फिर से अंगलॉक हो गया और इसी वजह से उनका लाइव टेलिकास्ट पुरे दुनिया में चलने लगा उदर कैन के साथ ही जोन की वाइफ और उसकी बेटी को भी महाँ पर ले आते हैं और कैन जोन को कंड्रोल करके उसी की बेटी को मारने के लिए कहता है तब जोन अपनी पूरी ताकत लगा कर खुद को कंड्रोल करने की कोशिश करता है लेकिन तब ये उसके गेमर के कमांड की वजह से वो कैन पर अटेक कर दीता है लेकिन अब क्योंकि केन की नैनो सेल्स पावरफुल थे इसलिए वो जोन की प्रोग्रामर पर ओवर पावर कर लेता है और आएस्ता इसता करके नाइफ को जोन की तरफ गुमाने लगता है तब ये देखकर जोन यहाँ पर एक ट्रिक करता है और वो केन को कहता है कि सनाइफ को गोर से देखो और imagine करो कि इसे मैं तुम्हारे अंदर गुसा रहा हूँ तब यहां पर केन ऐसा ही करता है और उसके सोचते ही जोन उसनाइफ को उसके पेट में गुसा देता है अब केन के मरते हैं, पूरी दुनिया खुश होने लगती है और इसके बाद जोन केन के साथियों को कहता है कि सबीकी नैनो सेल्स को डेक्टिवेट कर दो तो वो लोग उसकी बात मानकर ऐसा ही करते हैं इसके बाद हम देखते हैं कि जोन अपने फैमली के साथ एक ट्रिक पर जाता है और उनकी जाते ही मोवी यही पर एंड हो जाती है थैंक यू फर वाचिंग